हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप सब? मेरे चैनल में आपका स्वागत है। देखिए फ्रेंड्स, आज मेरी है एक वीडियो जैकेट की, जो जैकेट बनकर तैयार हो गई है और किस तरीके से मैंने इस जैकेट को बनाया, कितने फंदे डाले और राउंड नेक और वी नेक तो हम बनाते ही हैं, स्वीट हार्ट नेक किस तरीके से बना सकते हैं हम जैकेट में, वो मैं आपको पूरा इसका मेजरमेंट बताऊंगी, किस तरीके से हम स्वीट हार्ट नेक बना सकते हैं। क्योंकि राउंड नेक और जो वी नेक है वो तो हम सभी जैकेट में बनाते हैं, लेकिन कभी-कभी हमारा मन होता है कि एक दूसरी तरह का जो नेक है वो भी बनाया जाए। किस तरह से ये बनता है मैं आपको पूरा मेजरमेंट बताऊंगी जैकेट का। देखिए फ्रेंड्स, इस ये जो जैकेट है ये थोड़ी शॉर्ट है, लेकिन इसके जो हमारे फंदे हैं सामने के वो तो उतने ही डालते हैं, चाहे हम शॉर्ट में बनाएं चाहे लॉन्ग में बनाएं। देखिए फ्रेंड्स, इसमें मैंने पचपन फंदे डाले हैं इस जैकेट में, और पचपन फंदे डालने के बाद इसमें क्या है कि जो इसका ये वाला हमने पट्टी ली है इसके साथ में जैकेट के, इस पट्टी में ज़्यादा फंदों की ज़रूरत नहीं होती, इसमें सिर्फ पांच फंदों का ही हमें मेजरमेंट रखना होता है। और इसमें पूरे जो टोटल हैं वो सभी पचपन फंदे हैं इस इस वाली पट्टी को मिलाकर। तो पचपन फंदे डालने के बाद मैंने जो इसकी लंबाई रखी है, जो जैकेट की लंबाई है, देखिए ये फिफ्टीन इंच बुनने के बाद मैंने इसके मुड्ढे की कटाई की है। और जो ये इसकी पट्टी है ये इसके साथ साथ ही बनती हुई चली जाती है। तो अब यहाँ पे हमने जैसे मुड्ढे की कटाई की तो मुड्ढे की कटाई के साथ ही हमें अपने गले की कटाई भी शुरू कर देनी है। दूसरी जैकेटों में क्या होता है जिसमें हमें राउंड नेक और वी नेक बनाना होता है, तो हम जब हमारी कटाई पूरी हो जाती है तब हम गला छोड़ते हैं, लेकिन इसे स्वीट हार्ट का नेक बनाने के लिए हमें इसमें जब हमारी ये कटिंग शुरू होती है तभी हमें इसकी कटिंग शुरू कर देनी है। देखिए यहाँ पर चार तीन दो एक की कटिंग करते हुए हमने यहाँ से फंदे घटाने शुरू कर दिए गले के। तो हमें ये कोशिश रखनी है कि हमारे आधे मुड्ढे तक ही हमारे सभी गले जी गले के जो फंदे हैं वो पूरे घट जाएं, आधे मुड्ढे तक ही, जब हमारा आधा मुड्ढा तैयार हो। तो ये हमारे आधे मुड्ढे तक यहाँ पर मेरे जो फंदे हैं वो पूरे हो गए थे जितने मुझे चाहिए। जैसे कि वैसे नॉर्मली में हम बाईस फंदे लेते हैं, लेकिन अगर चौबीस फंदे भी रह जाएं तो उसका भी कोई फ़र्क नहीं पड़ता। तो इसमें हमें यही करना होता है कि हमें यहीं से ही इसका जो दोनों की कटिंग है वो एक साथ ही करनी पड़ती है। और उसके बाद में यहाँ से अपने जो मुड्ढे की लंबाई है वो पूरा करते हुए आप जब आपकी फंदे यहाँ पर चौबीस या बाईस रह जाएं तभी आपको यहाँ एक भी फंदा यहाँ से यहाँ तक नहीं घटाना है, बिल्कुल स्ट्रेट में रखना है, तो आपका स्वीट हार्ट नेक बनकर तैयार हो जाएगा। आप देख सकते हैं ये नेक राउंड नेक और वी नेक से कुछ डिफरेंट दिखता है और बहुत ही सुंदर लगता है देखने में। देखिए, और जो इसकी जैकेट की जेब है, देखिए जो यहाँ के फंदे हैं, यहाँ के फंदे हमें ट्वेंटी एट से ज़्यादा नहीं लेनी चाहिए, नहीं तो बहुत चौड़ी जेब हो जाती है। और जो इसकी नीचे से हमें कितना लंबाई रखनी होती है जेब की, ये देखिए पाँच इंच पे हमारी जो पॉकेट है वो कट जानी चाहिए। पाँच इंच पर हमारी पॉकेट कटनी चाहिए। और ये फंदे जो हैं ट्वेंटी एट, ज़्यादा ज़्यादा थर्टी, इससे ज़्यादा नहीं, नहीं तो फिर हमारी जैकेट की जो पॉकेट है वो थोड़ी ज़्यादा चौड़ी हो जाती है। पचपन पचपन फंदे इधर लेते हुए पीछे मैंने इसमें एक सौ दस फंदे डाले हैं और ये डिज़ाइन वाला बॉर्डर बनाते हुए पीछे बिल्कुल सिंपल बुनाई डाली है। और देखिए पीछे का नेक मैंने इसका कैसे बनाया है। पीछे का नेक बनाने के लिए जब हमारी आठ सिलाई बच जाए, आठ सिलाई बचने के बाद यहाँ से सीधा हमने इधर अट्ठाईस फंदे घटा दिए हैं। अट्ठाईस फंदे घटाने के बाद तीन दो एक की कटिंग करते हुए हमारा मुड्ढा बनकर तैयार हो जाता है। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ से यहाँ तक ये मेरा पंद्रह इंच है और आठ इंच का मेरा मुड्ढा है, तो टोटल मेरी तेईस इंच की जैकेट की लंबाई है। टोटल लंबाई मेरी तेईस इंच है जैकेट की पूरी। देखिए कैसी लगी मेरी आज की वीडियो और कैसा लगा बताने का तरीका कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। फिर मिलते हैं नई और अच्छी वीडियो के साथ।